हमारे चैनल Food with Afiya को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं cheese garlic bread, जिसको बनाने के लिए मैंने एक cup मैदा लिया है, पाव चम्मच मैंने नमक लिया है, वन tspn मैंने पाउडर शुगर ली है। आप चाहे तो दाने वाली शुगर का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने वन tspn भरकर ईस्ट लिया था। इसको गुनगुने पानी में मैंने भिगोकर राइज़ होने के लिए रखा था पाँच मिनटों के लिए। तो सबसे पहले हम बोल में ड्राई ईस्ट को डाल देंगे। उसमें शक्कर और नमक को डाल के हमें थोड़ा मिक्स कर लेना है ताकि ये आपस में मिक्स हो जाए। अब इसमें मैदा डाल देंगे। एक cup मैदा लिया है हमने। और स्मूथ डो गूंद लेना है हमको, सॉफ्ट डो गूंदना है। अगर पानी का लगा इस्तेमाल तो हम पानी भी इस्तेमाल करके गूंद लेंगे। तो ये देखिए डो हमारा गूंद कर बिल्कुल रेडी है। सॉफ्ट डो गूंदा है हमने। इस पर थोड़ा ऑयल लगा देंगे और इसको कवर करके रख देंगे। गरम जगह पर रखना है आपको इसको। तो इसको एक घंटे के लिए गरम जगह पर राइज़ होने के लिए रख देंगे। ये मैंने चीज़ ली है, प्रोसीड और मोज़रेला, ये दोनों चीज़ को मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो सिर्फ Mozrella cheese का भी यूज़ कर सकते हैं। ये हरा धनिया बारीक चॉप कर लिया है मैंने और गार्लिक को भी बारीक चॉप कर लिया है चॉपर में। आधी कटोरी मैंने Melted butter लिया है। इसमें हम चॉप किए हुए गार्लिक को डाल देंगे। टू tspn गार्लिक लिया है और टू tspn हरा धनिया लिया है मैंने और आधी कटोरी बटर लिया है। तो इसमें इनको मिक्स कर देंगे। तो Garlic बटर हमारा बनकर रेडी है। इसको हम साइड में कर देते हैं अभी और चेक कर लेते हैं हमारा डो राइज़ हुआ कि नहीं। तो ये देखिए डो हमारा राइज़ हो चुका है। तो इसको बाहर निकाल लेंगे। थोड़ा सा हाथों से मलेंगे, इस पर मैदा डस्ट करेंगे हम।
मैदा डस्ट करके इसको हम रोल कर लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं बेलना है आपको और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, बट थोड़ा मोटा रखना है। तो ये देखिए रोल कर लिया है, इतना मोटा रखा है मैंने इसको। ये मैंने बेकिंग ट्रे ली है। हम इसको अवन में बनाने वाले हैं। अगर आप विदाउट अवन बनाना चाहते हैं तो मैंने विदाउट अवन भी आपको सिखाया है क्रीमी cheese garlic bread बनाना। आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो उसकी वीडियो, और सेम उसी तरीके से इसको भी आप बना सकते हो विदाउट अवन। बेकिंग ट्रे में मैंने रोल जो किया था उसको मैंने रख दिया है। अब इस पर फैला देंगे। सिर्फ आधे हिस्से पर ही फैलाना है आपको, पूरे इस पर नहीं फैलाना है। तो इस तरीके से आधे हिस्से पर हमने फैला लिया है गार्लिक बटर को, और ये वन tspn मैंने बचा लिया है, इसको हम ऊपर से स्प्रेड करेंगे। अब जो हमने चीज़ ली थी उसको हम डाल देंगे इस पर। मैंने चीज़ की क्वांटिटी ज़्यादा रखी है, आप चाहे तो कम भी कर सकते हैं, बट जितना ज़्यादा चीज़ होगा उतना मज़ा आएगा इसको खाने में। बिल्कुल Domino's Style बना रहे हैं हम Garlic bread. तो आप मेरी रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई कर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कैसी बनती है आपकी रेसिपी मेरे तरीके से। अब इस पर हम Chilli flakes डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालना है आपको, हाफ़ tspn ही डालना है।
और वन tspn इस पर हम ओरिगेनो डालेंगे। ओरिगेनो आप ज़्यादा भी डाल सकते हो क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है Garlic bread में। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे। तो इस तरीके से हमें इसको फोल्ड कर लेना है। बहुत ही आसान है Garlic bread बनाना। देख सकते हैं आप कितना इजी स्टेप है। इसके किनारों को अच्छे से प्रेस करके आपको दबाना है, हल्के हाथों से नहीं, दबाकर प्रेस करना है, वरना जब इसको हम बेक करेंगे तो इसके किनारे खुल भी सकते हैं, इसलिए आपको दबाते हुए प्रेस करना है इसको। तो ये देखिए मैंने इसको प्रेस कर लिया है। अब इस तरीके से आप दबा लीजिए इसके किनारियों को ताकि एक अच्छा सा शेप आ जाए इसमें। अब जो हमने वन tspn Garlic बटर रखा था साइड में, उसको इस पर डाल देंगे और ब्रश से हम इसको स्प्रेड कर देंगे, फैला देंगे अच्छी तरह से। तो ये देखिए हमने लगा दिया है गार्लिक बटर इस पर। अब हम थोड़ी सी इस पर रेड Chilli flakes डालेंगे। ये तेज़ होती है इसलिए आपको थोड़ी ही डालना है, और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसको पूरी तरीके से अवॉइड भी कर सकते हैं। और इस पर वन tspn Origano डालेंगे हम। तो ये देखिए रेडी कर लिया है हमने इसको। अब नाइफ़ से हम इसमें कट लगा देंगे। ज़्यादा गहरे कट नहीं लगाना है आपको, सिर्फ हल्का सा कट लगाना है ताकि जब बेक करने के बाद हम इसको कट करें तो इजीली कट कर पाए। डीपली कट मत कीजिएगा, हल्के हाथों से सिर्फ आपको मार्क कर लेना है। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं, कॉर्न।
तो हम इसको अवन में बेक कर लेते हैं। 200 टेम्परेचर पर हम इसको 15 मिनटों के लिए बेक होने देंगे। तो ये देखिए हमारा cheese Garlic bread बन के बिल्कुल रेडी है, कितना सॉफ्ट बना है। हम इसको कट कर लेते हैं नाइफ से। अब ये बहुत गर्म है, बिल्कुल सॉफ्ट बने हैं और इसके किनारे क्रंची भी है और बीच में से ये सॉफ्ट भी है। तो ये देखिए कितना क्रीमी और कितना चीज़ी हमारा Garlic bread बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही टेस्टी और यम्मी होता है। बिल्कुल Domino's Style हमारा Garlic bread बनकर रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।